अगर मैं आपको बोलू कि आज मैंने डिनर में शौमीन खाई, मंचुरियन खाया, पास्ता, दाल तड़का, दाल मक्नी, पनी डिश, राजमा मसाला, छोली मसाला, सोया चाप ग्रेवी, मिक्स वेट, जीरा राइस, रोटी, रायता, ग्रीन सालड, चटनी, अचार, ये सब कु विश्वास नी करोगे, कि मैं इतना कुछ खा सकती हूं डिलर में, हाँ ओर अगर मैं आपको बोलू कि ये सब कुछ मैंने खाया मात्र 2000 में, तब तो आम बिल्कुल भी विश्वास नी करने वाले हों कि 200 200 रुपे में इतना कुछ कैसे मिल सकता है, हाँ? So, अब मैं आपको flashback में लेके चलती हूँ और आपको बताती हूँ कि मैंने ये सब कुछ 200 रुपे में कहा खाया, कैसे खाया, कब खाया? एक दिन नाम में वैशाली नगर किसी काम से आई, तो मेरी नजर पड़ी एक बहुत ही उनीक से नाम पर, Motus इस आउटलेट का नाम तो युनीक लगा ही मुझे, बट सबसे जादा जिस चीज में मेरी अटेंशन सी की, वो था यहां मिलने वाले बफे का प्राइस मतलब मैं ना आपने आपको रोक नहीं पाई और कंफर्म कने के लिए अंदर चली गई, मुझे पका लग रहा था कि इसमें कुछ ना कुछ तो कैच होने वाला है, मतलब ऐसे कैसे, 200 रुपे में बफे हाँ chocolate, come on! Hallo! Sir, मैं बाहर निकल रही थी यहां से, तो मैंने देखा की जो बफे का प्राइस हा, तो हंड्रुपिस 200 रुपिस में मुझे बफे में क्या क्या मिलेगा यही यहीं मील्दे लगा यह सबकुछ मुझे 200 रुपिस मुझे मिलेगा यह जो राइट साइट पर चार्ट है कुल्फी है तंदूर आइटम्स है यह जो प्राइस को मिलेंगे आपको यह बफे के अंदर एड़न हो सकते हैं ठीक है जिसे कुल्फी को में को यह कुल्फी है फालूदा रब्री है 90 रुपीज की है अगर मुझे यह इस बफे मेन्यू म आपको पार्टी करनी है जैसे पार्टी करनी है तो यह बफे चार्ट फुफी 375 के में अच्छा टोटल जो मेरा हो जाएगा 375 का मोटूज एक टोटल वेज रेस्टरौन है और पूरे जैपूर में इनका एक ही आउटलेट है वो है विशाली नगर में एन गाइज मोटूज में सिरफ बफे ही नहीं है आपके खाने के लिए बहुत कुछ मिलने वाला है यहां पर जैसे कि आप देख रहे हैं यह है चार्ट का काउंटर और यहां पर आपको खाने के लिए मिल सकता है गोलगपा दही वाला गोलगपा पापड़ी चार्ट दही काउंटर और यहां पर आप ट्राइ कर सकते हैं फालूदा रबड़ी रबडी कुलफी स्टिक वाली ठीक है जो अली चुछी उती हैं यहां पर रस गुलाब जामूल भी आप ट्राइकर सकते हैं इतनी सारी आइटम्स है कि मेरे को पिक्चर क्लीक करके आपको बताना पड़ में को यहां का इंटीर्स भी बहुत ही प्यारे लगे और आम्बियंस भी बहुत अच्छा था बजए फ्रेंडली तो यह है ही अच्छा राहूल जी मुझे यह बताये कि मैं यह बफिक कहां ट्राइब कर सकती हूं इसका नाल मोटू क्यों है मतलब लोगों खिला खिला के आप मोटा करने वादे हो कि यह चाहिए तर्थ हक नाम कि बहुत ही प्यारा नाम है बड़ा यूनीक नाम है इंपटुस isa यह था इसलिए मैं सामने से निकल रहे हुए है और मैं रुक नहीं पाई, मैं रुखने है यहां जाना ही चाहिए, मुझे ट्राइथ अना ही चाहीए, मुझे ट्राइथ अना आपका बिल्गंदा में 420 गा 420, 420 क्यों? 200 रुपीज है वो तो, बफे मेन्यू यह 5% GST है ना, 200 के बफे 5% GST ठीक है, ठीक है, ठीक है यह लिजे टोकन और जाहिए 1st फ्लोर पे थैंक्यू जोई कीजे आपना फूर थैंक्यू, तो लेट्स गो गाइस और 1st फ्लोर पे चलते हैं, ट्राय करते हैं मोटूस का बफे मेन्यू, जहां बहुत कुछ मुझे मिलने वाला है Let's go And guys, मैं पहुंच कई हूँ 1st फ्लोर पे और जो मुझे यह टोकन मीला है वो मैं यहां पर डिपॉजिट करूँगी Hello Hello Okay, so मुझे थाली दी गई है अब में जा रही हूँ ट्राय करने के लिए मोटूस का बफे देखते हैं कि क्या-क्या मिलने माला है मुझे So, इससे पहले कि मैं फूद ट्राय करूँ आपको मैं रेस्टान दिखा देती हूँ बहुत ही प्यारा सा और बड़ा ही मतलब मुझे राजस्थानी थीम वाला रेस्टान लग रहा है गे यह देखी बहुत प्यारी-पैंटिंग्स लगाई हुई है यहां पर And sitting capacity मुझे काफी अच्छी लग रही है कितने लोग यहां पे बैट के खाना खा सकते हैं अगर आप नेक्स किरी पार्टी यहां प्लान कर रहे हैं तो जल्दी से प्लान कर लीजए बहुत ही एकनॉमिकल पढ़ने वाला है आपको Okay, so यहां का interior मैंने आपको दिखा दिया है तो चलिए अब खाना खा लेते हैं यहां का staff भी मुझे बहुत ही cooperative लगा और यह जो buffet है इसमें आपको total 16 items serve की जाती हैं और lunch का जो time है वो है दोपहर को 12 बज़े से लेके शाम 5 बज़े तक और डिनर का timing है 6.30 pm to 11 pm And guys मेरे साथ Jyoti Sharma जी है वो मोटूस का buffet try कर रही है पूछते हैं उनका कैसा experience रहा Hi Jyoti ji Hello mom So कैसा लग रहा है आपको food यहां का quality कैसी है See मैं भी याज जी first time मैं try कर रही हूं And मैंने यहां पर देखा कि जो खाना है वो अदम homemade type है ऐसा लग रहा है इसा घर में बना है So it is not too much oily, बहुत अच्छा बहुत simple खाना है Thank you thank you enjoy your meal यह है दाल तड़का और यह है दाल मकनी वाव दाल मकनी बहुत अच्छी लग रही है राजमा मसाला, राजमा मसाला का कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है छोले मसाला, this is soya chaap gravy Soya chaap gravy भी बहुत अच्छी लग रही है इसकी gravy और यह पनीर की डिश है, I guess यह पनीर बटर मसाला है यह है mix veg, this is jeera rice and इधर है रायता, यह बूंदी रायता है इसमें क्या है, okay, इसमें है green salad, okay इसमें भी salad है, onions है, इसमें कट किये हुए है और इसमें देखते हैं, okay, इसमें भी salad ही है, tomatoes है इसमें अचार है, mix, जो अचार होता है, वो वाला है, इसमें अचार इसमें है green chutney अचार जीदा rice मुझें यहां नजर आ रहा है, लेकिन रोटी का कितना, क्या option है आपके पस? इसमें बटर नान है, इस्टप नान है, इस्टप और अठाय है, और तंदरी बटर रोटी है, पिले नोटी है ओके, तो पांच options तो आपके बास रोटी की ही है, और मैं उतना ही लूगी थाली में, जितना की मैं खा पाऊंगी, बिकस्ट वेस्टेच नहीं करनी है मुझे food की जब मैं ground floor पर शूट कर रही थी ना, तो मेरी नजर पड़ी राजकचोरी के उपर, तो मैंने भी अपने लिए एक राजकचोरी का order कर ही दिया, अरे ये क्या, आपके मुँमें तो पानी आ रहा है राजकचोरी को देखके और इसके बाद मैंने अपनी थाली में खाना डालना शुरू किया, थोड़ा-थोड़ा करके मैंने डाला क्योंकि मुझे सब कुछ टेस्ट तो करना ही था थोड़ा-थोड़ा सा, और खुश्पू काफी अच्छी थी खाने की, मसालों की खुश्पू बहुत ही अच्छी आ बहुत अच्छी रग रहे हैं अदर, यह मैंने थाली लगा ली है, और मैं इतना ही खापाऊंगी जो मैंने वेस्ट नहीं करना है, उतना ही लिया है, इसके साथ ना मैंने एड़ान करवाया था राजकरचोरी को, राजकरचोरी कार प्राइस is 75 रुपेस, तो जो बफे का प तेस बदाती हूं मैं आपको थाली का, सच में जैसा उन्होंने कहा था कि घर वाला ही खाना लग रहा है, अच्छा, लग रहा है, लेस ओईली है, सबसे अच्छी बाद जो इस थाली की मुझे लगी है, यह लेस ओईली है, और आप कुछ भी इसके साथ एड़ आन करवा सकत मुझे राज कचोरी का टेस्स बहुत ही अच्छा लगा मुझे अमर्सर में ऐसे छोले मिलते हैं कुल्चों के साथ वैसा इनका कलर है टेस्स बताती हूं काइस खाना बहुत टेस्टी है 200 रुपीज में अगर आप सोचे की 200 में अब खाना जा रहे हैं कहीं बाफे एंड क्वालिटी में बिल्कुल भी कॉम्प्रोमाइज नहीं है सब चीज बहुत ही रेस्टी है दालमकनी की बहुत टेस्टी है बनेख पनीर भी बहुत सौफ्ट है जो मैंने पनीर की डिश्ट राए रहे हूं पनीर काफी सौफ्ट है कि मैं मंचूरा न का मैं बताती हूँ आपको टेस्ट सच में गाइज आपको मोटूज में आके इनका बफे ज़रूर ट्राइ करना चाहिए बहुत ही तेस्टी है सब कुछ और स्पाइसिस बहुत ही पॉफेक्टली बने हुए है यह सब चीजें फूद वास पॉफेक्टली डिलिश्योस इन एवरी बाइट और वो कहते हैं ना गुट फूद आल्वेस बिंग स्माइल आन यो फेस तो गाइस दिस वास माइट व्लॉग मोटूज में मैं आई आपको खिलाने के लिए थाली यहां का जो बफे है वो खिलाने के लिए लेके आई और अब ना नेक्स टूज़े को मैं आपको लेके जाने वारी हूँ साउथ में चलिये मिलते हैं नेक्स टूज़े को कुछ नया कुछ बहुत इंट्रेसिंग लेके आऊंगी तिल देन स्टे सेफ और कीपास किंग एर लाइफ ओके नाव वाट कर दो कर दो